Welcome everyone, जिसे हम सभी लोगों ने ट्रेजर हट की मूवी तो बहुत सारी अच्छी है, क्योंकि रेजिडेंट की मूवीज देखना बहुत अच्छी लगती है। लेकिन कैसा हो कि जब एक पूरी की पूरी गोल्ड सिटी किसी ने ढूंढ ली हो तो चलिए फिर आज हम सभी लोग ऐसी एक गोल्ड सिटी या फिर का सके आर्कियोलॉजिस्ट की स्टोरी देखने के लिए चलते हैं। मूवी के स्टार्टिंग में हम एक टॉपर को देखते हैं जो कि पिरामिड के आसपास घूम रहा था और उसके बाद में एक पिरामिड पे लैंड करता है। जब वो सीन को बड़ा किया जाता है तो पता चला है कि यह सब कुछ तो एक टेड नाम के छोटे से बच्चे की इमेजिनेशन थी। वो अपने पूरे गार्डन को कोड़ रहा था और इसके साथ में अकेला ही खेल रहा था क्योंकि उसे आर्कियोलॉजिस्ट बनना था। गार्डन को थोड़ा सा ज्यादा खोदने पे उसे अपने दादा का एक कपलिंग मिल जाता है और उसे लगता है कि उसने एक बहुत बड़ी चीज खोज ली है जो कि गोल्ड की हो सकती है। टेड की दादी उसका दिल रख लेती है और बोलती है कि यह उसकी एक बहुत बड़ी खोज है, जिसकी बात सीन कुछ सालों बाद का दिखाया जाता है। एड यहाँ पर खजनी को लेकर काफी मुसीबत से भगत हुआ दिखाई देता है। वो एक बड़े से कैसल के अंदर फंसा हुआ था और यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था। तभी वहाँ पर उसे जगह का कंस्ट्रक्शन मैनेजर ए जाता है और पता चला है यह सब कुछ तो टाइप का सपना था और वह एक साइड के ऊपर था जहाँ पर वह सब कुछ एक सपना के अंदर ही सारी चीज कर रहा था। मैनेजर को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि दादा रोज ऐसी ही किसी सपना के अंदर पहुंच जाया करता था। इसी के कारण उसे जब से निकाल दिया जाता है। टैग को आज एक बोतल मिली थी, उसे लगता है कि ये बोतल बहुत ज्यादा कीमती होगी। इसी के कारण वो एक प्रोफेसर के पास जाता है। ये प्रोफेसर भी एक आर्कियोलॉजिस्ट थे। कैट को लगता है कि यह जरूर कोई बहुत पुरानी बोतल होगी, लेकिन हामिद बताते हैं ये कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, है I am but उसे बोतल को उठाकर एक सेल्फ में रख देता है जहां पर टाइट की लाई हुई और चीनी भी राखी हुई थी, जिसके बाद में टाइट अपने पास रखा लेटर हामिद को देता है। हैमर जिसकी बात काफी जोर से उछलना कूदने गजाता है। मेटिक बॉक्स को ओपन करता है जिसके अंदर एक पत्थर का टुकड़ा था। हामिद बताता है कि यह एक तरह की चाबी है जिसका दूसरा हिस्सा पिछले तीस सालों से ढूंढ रहे थे। उनका एक दोस्त था जिसका नाम नाम रफ था, उन्हें वो मिल गया है। कहा जाता है कि ये स्टोन एक गोल्डन सिटी की चाबी है, इसी के कारण वो पेरू निकालने वाला है। अपने दोस्त से मिलने के लिए दादा आपको हैम्बार्ड को एयरपोर्ट छोड़ने के लिए जाता है, जहाँ पे रास्ते के अंदर टाइट कोई कहानी सुनते हैं। कहानी 500 साल पहले चली जाती है, जहां पे एक काबिले में आपके खजाने को छुपाने के लिए मदर नेचर को दे दिया। इसी के कारण काबिले को बदले में गोल्डन स्टैचू मिला। स्टैचू के मैजिक से वो पूरा कबीला अमर हो गया। इसी के कारण वो पूरा कबीला दुनिया से चुप के राहत है। अगर ये चाबी सही तरीके से लगा दी जाए तो उस काबिले को ढूंढा जा सकता है। दादा हैमर को ऑलमोस्ट एयरपोर्ट ले आया था, लेकिन तभी वहाँ पर एक एक्सीडेंट हो जाता है जिसके कारण हामिद काफी ज्यादा घायल हो गया था। दादा उसकी मदद करता है, लेकिन पता चला है कि यहाँ पे एक आदमी टेड का पीछा कर रहा था। इसी के साथ में वो अपनी बस को भी कल करता है और बताता कि चाबी मिल गई है जो कि ये आदमी पीरू तक लेकर आ रहा है। नर्स कहती है कि हामी तब कहानी पे भी ट्रेवल नहीं कर सकता है। कभी दादा को एक आइडिया आता है, वो सोचता है कि ये बिल्कुल सही मौका है पूरी दुनिया को दिखाने का कि मैं भी एक आर्कियोलॉजिस्ट बन सकता हूँ। इसी के कारण वो प्लेन में चला जाता है और वहाँ से हमें पता चला है कि टेड एक आदमी को बहुत ज्यादा मानता है जिसका नाम मैक्स है और वो भी एक आर्कियोलॉजिस्ट है। वीरू पहुंचने के बाद में टेड को एक रेडी नाम का आदमी लेने के लिए आता है। वह लैपटॉप की बेटी सर के साथ आया था। दादा जैसे ही सर को देखा है तो उसे फर्स्ट साइट लव हो जाता है और तभी पता चला है कि दादा को कुछ आदमी अपने साथ उठा कर ले जाते हैं। सर जब बैग को चेक करती है तो उसे वही स्टोन की मिलती है, तो उसे लगता है कि यह जरूर प्रोफेसर है और उन्हें बचाना होगा। जी आदमी ने दादा को पड़ा था, उसे आदमी का नाम कोक उठा कोको स्टोन के बड़े में सब कुछ जानता था। इसी के साथ में लास्ट सिटी के बड़े में भी जानता था। दादा बताता है कि वो अम्बर्ट है ही नहीं, बल्कि वो तो उनका एक दोस्त है। लेकिन तभी कोको वही स्टोन की पिक्चर टाइट को दिखता है। टायर्ड अब इस चीज को समझा भी नहीं सकता था और तभी उसे याद आता है कि फ्रेडी ने उसे टूल दिया था, इसी के कारण इस टूल से अटैक करते हुए वो इस गाड़ी से नीचे कूद जाता है। पीछे पीछे सरल फ्रेडी भी आते हैं जो कि टेड की जान बच्चा लेते हैं। टेड यहाँ पे आधी बात बताता है कि उसे हैम्बार्ड ने भेजो है, हालांकि हैम्बर्ट ने टाइट को नहीं भेजो था, लेकिन फिर भी वो ऐसा ही बताता है। कोको के लोगों ने इस गाड़ी के ऊपर एक ट्रैकिंग डिवाइस लगा दिया था, लेकिन तभी टाइट का डॉगी आंखें उसे ट्रैकिंग डिवाइस को का लेट है। सर जब अपने घर पहुंचती है तो उसके पास वहां एक पार्सल रखा था और उसे पार्सल के अंदर आधी स्टोन की की थी। जब वो टेड की लाई हुई आधी स्टोन की की से उसे मिलती है तो वो पूरी चाबी बन जाती है। प्रॉब्लम यह थी कि उसके ऊपर एक लैंग्वेज लिखी हुई थी जो कि सर नहीं पढ़ का रही थी और इसी के साथ में टेड भी नहीं जानता था। वो बताती है कि इस पे लिखी हुई लैंग्वेज सिर्फ और सिर्फ यह डेड या फिर प्रोफेसर हैम्बर्ट समझ सकते हैं। इसी पूछती है कि आखिर उसके दादा कहाँ पर है। तब ये पैरट सर से उसकी डेथ की लोकेशन शेयर करता है कि माचू पिच्छू के अंदर उसके दादा छुपी हुए हैं, क्योंकि एक कोको नाम का विलन है जो क्यों नहीं पकड़ना चाहता है। तभी टाइट बताता है कि यही वो विलन है जिसने मुझे पड़ा था। सर को लगता है कि अब इनकी जान भी खतरे के अंदर है, इसी के कारण उसे अपने दादा को बचाने के लिए और इसी चार बजकर अठारह मिनट के साथ में चाबी को भी से रखना के लिए यहाँ से जाना पड़ेगा। पता चला है कि वही विलन भी डेड और सर का पीछा करते करते यहाँ तक पहुँच गया था। कोको जाके टेड और सर की पास ही बैठ जाता है। टेड ऑलमोस्ट सर को बताने वाला था कि यही कोको है, लेकिन इससे पहले ही टेड यहाँ पे गड़बड़ कर देता है और कोको को पूरी की पूरी चाबी मिल जाती है। लेकिन पैरेट बात संभल लेट है और वहां से उसे स्टोन को उठाकर ले जाता है। तभी सामने एक पा ले जाता है और पैरेट उसे टकरा जाता है। अच्छा हुआ कि वह स्टोन इधर ट्रेन के ऊपर ही गिरा। सर और टाइट भी उसे स्टोन को लेने के लिए सीधा ट्रेन के ऊपर ले जाते हैं, लेकिन तब सर को पता चला है कि आखिर कोको किस कंपनी से बिलोंग करता है। ये दोनों कैसे कैसे कोको के लोगों से तो बैठ जाते हैं, जिसके बाद में सर टेड को बताती है कि ये वो कंपनी है जो कि दुनिया भर से ऐसे सारी ट्रेजर्स को उठाकर ब्लैक मार्केट में बेचा करती है। सर कोई बात समझ में आई है कि यह कंपनी अब उसे स्टोन के पीछे है, यानी कि स्टैचू के पीछे, क्योंकि अगर वो स्टैचू जिसको भी मिल गया वो इंसान अमर हो जाएगा। रेड्डी भगत हुआ आता है और इन्हें बताता है कि वो लोग अभी भी कहानी नहीं गए हैं, हमें हमारी जान बचानी होगी और यहाँ से जाना होगा। इस ट्रेन के अंदर लामा थे जिनकी मदद लेते हुए ये तीनों ही वहाँ से बाहर निकाल जाते हैं। काफी लंबा रास्ता तय करने के बाद में ये तीनों की तीनों माँ चुके जो पहुंच जाते हैं। सारे को पता चला है कि उसकी दादा उसके घर के अंदर नहीं है, बल्कि सर समाज बिखरा हुआ है। इसका मतलब है कि उसके दादा भी किडनैप हो गए हैं। दादा को यहाँ पे गियर हुए सानों के अंदर एक पिक्चर दिखाई देती है जिसकी अंदर सर मैक्स के साथ है। वही आदमी जिसे वो हमेशा से फॉलो किया करता था। वो शाहरुख को बताता है कि वो भी मैक्स का बहुत बड़ा फैन है। जिसके बाद में सर दूसरी पिक्चर्स देख रही थी, तभी वहाँ पे उसे एक पिक्चर दिखाई देती है और वो टेड से कहती है कि हमेशा मेरी दादा कहा करते थे कि गोल्डन सिटी का रास्ता नर्स का से होके जय करता है। जिसके बाद में ये दोनों ही फ्रेडी के पास जाते हैं, क्योंकि हॉट बैलून के पास था। ये तीनों ही नाश्ता निकालने वाले थे और तभी नहीं पता चला है कि कोको इन्हें ढूंढता हुआ यहाँ तक पहुँच गया है, लेकिन इन्हें यह समझ नहीं आता कि आखिर को कोई नहीं ढूंढ कैसे रहा है, जिसके आदि तीनों कैसे अपनी जान बचते हैं और वहाँ से हॉट और बैलून के अंदर बैठकर निकाल जाते हैं। ये लोग जैसे ऊंचाई पर पहुँचने हैं तो पता चला है कि टेट के डॉग की तबीयत काफी ज्यादा खराब हो रही है। जब उसे थोड़ा हिलाया जाता है तो पता चला है कि उसके अंदर टिक ट्रैकिंग डिवाइस थी, इसी के कारण डॉग की तबीयत खराब हो रही थी। इस ट्रैकिंग डिवाइस के चक्कर में कोकोनट फिर से ढूंढ लिया। कोकोनट इन तीनों को भी अरेस्ट कर लिया था और इसी के साथ में इन तीनों को एक बड़े से पिरामिड तक ले आता है। अंदर आते ही इशारा को पता चला है कि उसकी दादा भी यहाँ और इसी के साथ में मैक्स भी यहाँ पर है। मैक्स यहाँ पे बताता है कि कोकोनट मुझे किडनैप किया था उसे ट्रेजर को ढूँढने के लिए। कभी यहाँ पे टेट को पता चला है कि सर और मैक्स तो आपस में शादी करने वाले हैं। इसी के कारण टाइट का दिल टूट जाता है। वो सर को पसंद करने लगा था। मैक्स सर को कहता है कि वो स्टोन कोको दे दो ताकि हम लोग यहाँ से अच्छे से जा सके। सर के पास में अपनी फैमिली थी, इसी के कारण वो उन सब की जान बचाने की चक्कर में स्टोन को दे देती है। कोको स्टोन को लेकर सीधा दीवार पे लगता है और दीवार पर लगता ही वहाँ पे एक अलग ही रास्ता बने लगता है। सर की दादा उसे डिकोड करने लगता है। वहाँ से तो जान लगता है। इसके बदले में वो सर और टेड को वहीं पे रहने के लिए कहता है। वो मैक्स सर की डेट को वहाँ से ले जाता है। यहीं पर अकेला बैठा था और तभी उसे दीवार के आसपास थोड़ी मिट्टी दिखाई देती है। उसे लगता है कि जरूर इसके पीछे कुछ ना कुछ है। सर को यह बात समझ में आ जाती है कि उसके दादा ने कोको को पागल बना दिया है और गलत रास्ते पे ले गए हैं। वो उसे दीवार को ध्यान से देखने समझ में आता है कि ये तो खुद एक दरवाजा है और इस दरवाजे को खोलना के बाद पीछे एक मैप बना हुआ था। रेडी जैसे उसे शिल्प को बाहर निकलता है, पता चला है कि पूरा का पूरा पिरामिड गिरने वाला है। सर उसे पूरे मैप पे बने हुए रास्ते को याद कर लेती है और सबकी जान बचाकर बाहर ले आई है। इनके पास एक ट्रेन थी जिसकी मदद से ये लोग बाहर तक जाते हैं और रात होने पर कहानी रुक जाते हैं। रेस्ट करने के लिए रात में अपनी फीलिंग्स बताने की कोशिश कर ही रहा था, लेकिन पता चला है कि सर तो सिर्फ और सिर्फ मैक्स का नाम ही लेती है। सुबह होते ही ये तीनों गोल्डन सिटी को ढूँढने के लिए निकाल जाते हैं, लेकिन पता चला है कि इनके पीछे लेपर्ड गए हैं। उससे बचते हुए डैडी खड़े के अंदर गिर जाता है। सर और फ्रेडी कैसी तैसी करके उन लेपर्ड्स को भागते हैं, लेकिन तभी टाइट को पता चला है कि नीचे से तो ये खुफिया रास्ता है, जिसके बाद ये तीनों ही गोल्डन सिटी के दरवाजे तक पहुंच जाते हैं। जैसे वो दरवाजा खुलना है तभी वहां से बहुत सारी चमगादड़ बाहर आते हैं। सर की फादर को लेकर गया था उसे जगह पर जहां पर गोल्डन सिटी का दरवाजा था, लेकिन बहुत ढूंढने के बाद में भी इन्हें वो दरवाजा नहीं मिलता। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि मैक्स पे इन्हीं लोगों के साथ मिला हुआ था, यानी कि ये साड़ी की साड़ी चल इसकी थी। इसे समय सर की फादर जंगल की तरफ देखते हैं जहां पे कई सारे चमकदार दौड़ रहे थे और मैक्स और उसके लोगों को समझ में आ गया था तारा के फादर ने इन्हें धोखा दिया है। इसी के कारण कोको बिना वक्त गए मैक्स और सर के फादर के साथ जंगल के अंदर पहुंच जाता है और इस दरवाजे के अंदर से नीचे जान की कोशिश करने लगता है। को कोई यहाँ पे आते ही मैक्स सर और सर के फादर के साथ नीचे जान लगता है और जान से पहले टेडी और टेड को करने के ऑर्डर से देता है। टेड कोई बात समझ में आ जाती है कि मैक्स यहाँ पे सब कुछ करने वाला है और वो सर को धोखा देने वाला है। गॉड्स जैसे ही दादा और फ्रेडी को करने वाले थे तभी यहाँ पे पैरेट अपने साथ में सारे चमगादड़ को लेकर आता है, जिसके बाद में दादा सबको ऊपर रहने के लिए कहता है और खुद नीचे चला जाता है। नीचे जाते ही उसे एक मम्मी मिलती है जहाँ पर यह दोनों ही बुरी तरीके से डर जाते हैं और एक दूसरे से दूर भागने लगता है।
टाइट भगत हुआ इन सब लोगों के सामने ए जाता है और आते यहाँ पर सर को समझता है कि मैक्स तुमसे झूठ बोल रहा है। मैक्स सर को कहता है कि ये सब कुछ झूठ बोल रहा है और बिल्कुल भी नहीं है। तभी उनमें से एक आदमी गलती से मैक्स को बस का देता है, तब जाके सर को समझ में आता है कि मैक्स एक नंबर का झूठ है और ये सब कुछ इसने किया है, मैं एक साथ झूठ नहीं बोलना है और खुद की असली रूप में आके ही इन दोनों से कम निकलवाने लगता है। यहाँ पता चला है कि वो मम्मी काफी ज्यादा पावरफुल थी, इसी के कारण वो सारे लोगों के ऊपर एक बहुत बड़े लावा की बाल गिरना चाहती थी ताकि ये सारे लोग अपना रास्ता छोड़ दे, बाकी सारे लोग जान बचते हुए आगे बढ़ाने लगता है। जहाँ पे टेट रास्ते में सर को उसे मम्मी के बड़े में बताता है, जिसके बाद आगे ये सभी एक बड़े से हाल के अंदर पहुंच जाते हैं, जहाँ पे कहानी साड़ी रस्सियां लगी हुई थी। इनमें से अगर सही रस्सी को खींच जाएगा तो सामने का दरवाजा खुला जाएगा। काफी कैलकुलेशन करने के बाद वो जैसे एक रस्सी को खींचना है तो गलती से सारे दरवाजे बैंड हो जाते हैं और ऊपर से जमीन भी टूटने लगती है। पता चला है कि नीचे तो लावा और गैस दोनों है, जिसे कि सारे के सारे मार जाएंगे। तट सबको कहता है कि जल्द से जल्द दीवार तक चले जो इसे हम नहीं मारेंगे, और साथ में साड़ी की साड़ी रस्सी भी खींच देता है, जिससे कि ऑलमोस्ट साड़ी जमीन टूट जाती है। मैक्स कोको को है कि अभी की अभी टेट को मार दो। सर के फादर को पता चल जाता है कि सही रस्सी कौन सी है। कोको इधर टाइट को करने के लिए आने वाला था, लेकिन तभी तब वो नीचे गिरा देता है, जिसके बाद वो रेड कलर की रस्सी को भी खींच लेट है। एक जैसे दरवाजा खुलना है तो बिना रुक मैक्स सीधा अंदर की तरफ चला जाता है। टेड उसे रोकने की बहुत कोशिश करता है और उसकी तरफ भागने लगता है। मैक्स के सामने आखिरकार वो गोल्डन स्टैचू ए चुका था, जो कि पूरी तरीके से फ्रिज हो रखा था, या फिर हम कह सकते हैं उसे पे कोई कवच था। तभी यहाँ पे वो मम्मी भी ए जाता है, जो कि थोड़ी डर पहले टाइट के सामने था। मम्मी के साथ में एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर भी था और इस मम्मी के हाथों में तो स्टोन भी थे, भी नीचे गिर जाते हैं इतनी ही डर में। और टेड पहुंच जाता है, जो कि मैक्स को रोकने लगता है। ब्लू कलर के स्टोन्स को उठा लेट है, जिससे कि स्टोन मॉन्स्टर एक्टिवेट हो जाता है। इतनी ही डर में टेड भगत है और सीधा मम्मी को भी बचता है, जो कि नीचे गिरने ही वाला था। अब ये स्टोन मॉन्स्टर इन दोनों के पीछे गजाता है, जहां पर दोनों अपनी जान बचते हुए भागते हैं। सर और उसके दादा यहाँ पे पहुंच जाते हैं, जहाँ पर सर को पता चला है कि उसे मॉन्स्टर ने दादा को पकड़ लिया है। मम्मी दादा की जान बचाना चाहता था, इसी के कारण वो मैक्स के ऊपर अपने लॉकेट से वार करता है। इसी के कारण मैक्स सीधा नीचे बन जाता है और वह मॉन्स्टर अपने आप रुक जाता है। पता चला है कि गिरते हुए मॉन्स्टर के हाथ से उसे स्टैचू पे लगा हुआ कर टूट जाता है। मैक्स फटाफट से खड़ा होता है और उसे स्टैचू को उठा लेट है। टेड इस रोकने के लिए भगत है, लेकिन मम्मी टेड को माना कर देता है कि ये जैसा कर रहा है इसे बस वैसा ही करने दो। मैक्स की बॉडी में चेंज आने शुरू हो जाते हैं। तभी ये मम्मी बताता है कि तुम अमर तो हो जाओगे, लेकिन इसके बदले तुम्हें अपनी जिंदगी देनी पड़ेगी। मैक्स अब नॉर्मल इंसानों में नहीं था, बल्कि वो एक मम्मी भी बादल गया था। इसे वापस से ठीक करने का कोई तरीका भी नहीं था। जिसके बाद वही मम्मी अपने काबिले की तरफ ले जाती है इन्हें और बताता है कि यहाँ पे गोल्डन सिटी है, जिसकी अंदर बहुत सर सोना है। ये मम्मी उसे स्टैचू को वापस से अपनी जगह पे ही रख देता है और टेड को बताता है कि अब जब टेड और उसके लोगों ने मम्मी और इस लास्ट सिटी को देख लिया है तो वो उन्हें जिंदा नहीं छोड़ सकते। प्रॉमिस।
करता है कि वो ममीज के बड़े में कभी किसी को नहीं बताया। इसी के साथ में अपने फादर की हैंड कॉपी वो इसी मम्मी को दे देता है। वो मम्मी भी ये बात मान जाता है और जैसे वो इस दरवाजे के अंदर जाता है तो गोल्डन सिटी के गेट हमेशा के लिए बैंड हो जाते हैं। बाहर आने के बाद में सब यही डिसाइड करते हैं कि इसके बड़े में लाइफ में कभी कोई बात नहीं करेगा कि यहाँ पे कोई गोल्डन सिटी भी थी। आखिर में टेड भी चैनल को बता देता है कि वो उसे कितना पसंद करता है और इसी के साथ गैस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये गोल्डन सिटी की मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।